Hello guys, welcome back to my channel Beauty24 और मैं हूं निधि कश्यप। कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। और आज मैं आपके साथ Share करने वाली हूँ बायोटिक का Eye cream का रिव्यू देने वाली हूँ। Honest Review है, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। मैं पहले ही बता दूँ आपको, क्योंकि मेरा न्यू न्यू चैनल है तो स्पॉन्सर वीडियो होगा भी नहीं, तो इसलिए आप इसको वरी मत कीजिएगा कि मैं कोई स्पॉन्सर वीडियो लेकर आई हूँ। ये Honest Review है, तो ये बिल्कुल भी जो भी मैं बताऊँगी, जो मैंने खुद इसको रियलाइज़ किया है, मेरे ऊपर जो हुआ है, बस मैं वही आपके साथ Share करने वाली हूँ और कुछ नहीं। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये Eye cream है जिसकी मैं बात करें, मैं आपको पहले दिखा देती हूँ पास से, आप इसको ज़रा देखिए। ये है मेरा बायोटिक का Eye cream, जो कि इस पर ये हंड्रेड परसेंट आयुर्वेदिक है और ये फर्स्ट ऑफ ऑल ये मेड इन इंडिया है, तो काफ़ी अच्छा है ये चीज़ है। और ये आयुर्वेदिक है और इस पर लिखा है soothing and nourishing eye cream. तो एक चीज़ मैं पहले ही आपको क्लियर कर दूं कि ये Eye cream जो है वो आपके डार्क सर्कल्स को रिमूव नहीं करता। मैं पहले ही क्लियर कर दूं, क्योंकि हम सब भी चाहते हैं, जानते हैं कि Eye cream का मतलब हमारे डार्क सर्कल्स को भी रिमूव करे, बट ऐसा नहीं है। ये Eye cream है बट डार्क सर्कल्स को रिमूव नहीं करता। तो चलिए मैं बताती हूँ कि आखिर ये करता क्या है, इसका काम क्या है। तो इसका काम यही है कि ये आपको जो आई है, जो आप मेकअप लगाते हो तो ये आंखों को नरिश करता है, क्योंकि हम पूरे फेस में तो मॉइस्चराइज़र लगा लेते हैं, अपने फेस का मॉइस्चराइज़र, हमारा फेस मॉइस्चराइज भी हो जाता है, बट हमारी आंखें नहीं मॉइस्चराइज हो पाती मॉइस्चराइज़र से, सिर्फ फेस के मॉइस्चराइज़र से नहीं, क्योंकि ये इधर की स्किन से यहाँ की स्किन जो होती है दो गुना पतली होती है, तो इस वजह से हमारी जो आई है वो अच्छे से मॉइस्चराइज़ नहीं हो पाती, तो इसलिए हमें Eye cream की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए आप ये Eye cream एक ले सकते हो, क्योंकि ये नरिशिंग बहुत अच्छे से करता है। और इसके अंदर का मैं दिखाती हूँ कैसा है। तो ये अंदर में इसकी पैकेजिंग है, ये देखिए, ये रहा क्रीम। ये छोटू सा, इतना बड़ा डब्बा है तो छोटा सा क्रीम देख सकते हैं, ये है। और अंदर मैं इसको खोल के मैं दिखाती हूँ आपको। ये इसमें ऐसा कुछ दिया हुआ है, इसको आपको निकालना पड़ेगा। ये रहा, और ये क्रीम रहा, वाइट कलर का ये क्रीम है। तो ये क्रीम है मेरा बायोटिक का eye cream moisturise area morning and evening. आपको मॉर्निंग और इवनिंग में इसको अपने आई के एरिया में अराउंड लगाना है। तो ये आप अगर Eye cream ढूंढ रहे हो कि नॉर्मल एक अच्छा सा Eye cream आपको मिल जाए, तो ये आपके लिए अच्छा ऑप्शन रहेगा। आप ये Eye cream को ले सकते हो, क्योंकि ये जो आंखों के एरिया होता है बहुत अच्छे से नरिश करता है। और हमारे हमें मेकअप अगर लगाना होता है तो मेकअप लगाने से पहले मॉइस्चराइज़र कितना ज़रूरी होता है ये तो आप सभी जानते ही हो कि ये आप फेस पे तो लगा लेते हो बट आंखों के एरिया को आप छोड़ देते हो, तो उसको अवॉइड नहीं कीजिए। आप एक Eye cream ले सकते हो, ये भी एक अच्छा ऑप्शन है, आप ले सकते हो। इसका प्राइस मैं बता दूँ, इसका प्राइस इस पर लिखा हुआ है, हाँ वन नाइन नाइन का है, तो टू हंड्रेड का इसका प्राइस है। प्राइस थोड़ा सा कॉस्टली है बट ये आँखों के लिए है, ये काफ़ी टाइम तक आपका चलेगा भी। तो आज ठीक है, आप प्राइस थोड़ा सा हाई ज़रूर लग रहा है Eye cream के लिए, क्योंकि छोटा सा डब्बा है। कितना एम एल है मैं आपको बता देती हूँ, ये कितने एम एल का है। तो सिर्फ पंद्रह ग्राम है ये, फिफ्टीन ग्राम। देखिए, देख सकते हैं, आपको दिख रहा होगा तो ये फिफ्टीन ग्राम का है सिर्फ। और अच्छा ब्रांड है एक्चुअली, बायोटिक एक अच्छा ब्रांड है। तो आप चाहते हो एक Eye cream ढूंढ रहे हो तो आप ये डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। और मैंने बताया आपको कि ये आपके डार्क सर्कल्स को रिमूव नहीं करेगा, बट हाँ अगर आपके आईज़ नरिश रहेंगे, मॉइस्चराइज्ड रहेंगे, तो आपका जो हमारा डार्क सर्कल्स क्यों होता है, दो तीन रीज़न है डार्क सर्कल्स होने के। एक तो बहुत ज़्यादा वो ड्राई हो जाता है, हमारे जो आँखों के एरिया होते हैं बहुत ज़्यादा ड्राई हो करके वो डार्क दिखने लगता है। तो अगर इसी वजह से आपको डार्क सर्कल्स हुए हैं तो फिर आपके डार्क सर्कल्स को भी रिमूव कर सकता है ये। तो ये आप ज़रूर ट्राई कीजिए और इसको यूज़ करते हो तो, तो भी मुझे कमेंट में बताइएगा। ओके, तो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, Subscribe कर दीजिए अगर अभी तक आपने Subscribe नहीं किया है तो। और okay, thanks for watching, bye bye.